हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk चैनल, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं फाइनली Apple plus tv पर खत्म हुई सीरीज Dark Matter की, जिसे देखने के लिए मैं बहुत ही ज्यादा बेताब था। और फिर क्या, हर हफ्ते एक एपिसोड बैठ करके ऐसी सीरीज को देखना मेरे लिए तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। लेकिन शुरुआत में जब ये सीरीज रिलीज हुई थी तो एक दो एपिसोड देख करके मैंने अपना मन बना लिया था कि मैं इस शो पर अपना टाइम देना भी चाहूंगा या नहीं। फिर क्या था, जब इस सीरीज ने फाइनली जब अपना पैकअप किया है, वो भी पूरे नौ एपिसोड में, जिनमें से हर एक एपिसोड की लेंथ ऑलमोस्ट एक घंटे की है, और ऊपर से आप इस सीरीज को फैमिली के साथ भी बैठ करके नहीं देख सकते, जो कि अनफॉर्चुनेट सिर्फ हिंदी सबटाइटल के साथ ही Apple plus tv पर रिलीज की गई है, यानी इंग्लिश डबिंग से ही आपको काम चलाना पड़ेगा। जिसकी अब अगर कहानी की बात की जाए तो ये कहानी जेसन के कैरेक्टर की है, जिसकी लाइफ तो बस नॉर्मल चल ही रही होती है, लेकिन फिर उसकी वाइफ डैनिला के बोलने पर वो अपने पुराने दोस्त से घर के बगल के बार में ही मिलने चला जाता है और फिर आते वक्त आप कह सकते हो कि उसकी किडनैपिंग हो जाती है, जिसके बाद जब उसकी सिचुएशन नॉर्मल होती है तो वो कुछ ही जान पहचान वालों से घिरा हुआ होता है, जहां पर उसका एक अच्छा स्टेटस है, जिसने लाइफ में बहुत कुछ अचीव कर रखा है। लेकिन एक चीज जो उसे वहां पर खल रही है वो है इसकी वाइफ, जो कि डैनिला नहीं बल्कि अमेंडा है। और फिर यहाँ से शुरू होती है जेसन की जर्नी, इसी बात को पता लगाने के लिए कि उसका दिमाग सच में खराब तो नहीं हो गया, या फिर वो जिन लोगों से घिरा हुआ है वो उसके साथ किसी तरीके का मजाक तो नहीं कर रहे। जो जवाब तो आपको मेरे हिसाब से इसके पहले एपिसोड के क्लिफ हैंगर पर ही मिल जाता है, या फिर कहूँ हर एक एपिसोड में एक ऐसा क्लिफ हैंगर डाला गया है जो कि डेफिनेटली आपको मजबूर करता है कि आप इस शो पर अपना आगे का समय दो। जो कि जैसे कि मैंने कहा इस सीरीज पर देख करके पूरी तरीके से अपना मन बना लिया था, और अब मैं यहाँ पर बैठा हूँ आपको सजेस्ट करने के लिए कि अब आपको आपका समय सीरीज पर देना भी चाहिए या नहीं। लेकिन अब उसके पहले बनेगी मेरी छोटी मोटी सी डिमांड, जो कि है इस चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करने की, तो कर लो। सो फ्रेंड्स, तो इस शो की कहानी से रिलेटेड जितना सस्पेंस रखने की मैंने कोशिश की है वो तो मैंने आपको इंट्रो के पहले ही कर कर दे दी है, लेकिन उससे हटकर अब इस शो की बात की जाए तो ये शो साई-फाई, थ्रिलर और ड्रामा की कैटेगरी में आता है, खास करके ड्रामा, जिन पर एप्पल वाले बहुत ही ज्यादा ध्यान देकर के कहीं ना कहीं पेस्टिंग पर उतना ज्यादा ध्यान नहीं देते, क्योंकि आफ्टर ऑल हमें घर पर ही बैठ करके इस तरीके के शो को देखना होता है। लेकिन कई सारी ऑडियंस अगर हफ्ते दर हफ्ते इस स्लो बर्न वाले शो को देखेगी तो उनका दिमाग भी तो खराब होगा ही। लेकिन मैं उस कैटेगरी में नहीं आता, इसलिए अच्छा खासा एक ही टाइम पर टाइम देना मैं बिल्कुल ठीक समझता हूँ। जिसमें अब इस शो ने मेरे सामने सीजन टू के एक ऐसे द्वार को खोल करके रख दिया है जो कि एक ओपन एंडिंग भी मानी जाएगी, यानी कि अगर ये सीरीज अनफॉर्चुनेट सीजन टू का मुंह ना देखे तो एक ओपन एंडिंग के साथ कई सारी मिस्ट्रीज हमारे सामने तो रख दी जाती है, लेकिन फिर भी हम सेटिस्फाई हो जाएंगे। जो कि अब मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप इस शो पर अपना समय दो, क्योंकि शुरुआत के चार पांच एपिसोड्स के बाद ये शो नेक्स्ट लेवल पर जाकर के आपके दिमाग खराब करने का जो काम करता है उसमें मेकर्स के लिए तो तारीफ बनेगी ही, जिन्होंने इस जॉनर में प्रो ऑडियंस के लिए कुछ खास नहीं लेकिन फिर भी कहूंगा कि अच्छा खासा सा शो दिया है जिसे वो लोग देख करके दूसरी ऑडियंस को रिकमेंड करेंगे। यानी ये शो डार्क जैसे शो की कैटेगरी में भी आएगा, जिन लोगों ने इस जॉनर में अगर डार्क शो के अलावा बाकी दूसरे शोज नहीं देखे तो, खास करके आउटर पोस्ट, काउंटर पार्ट और कॉन्स्टलेशन, यही नाम था, अनफॉर्चुनेट वो कैंसिल हो गया। लेकिन खैर, जैसे कि मैंने कहा प्रो ऑडियंस मेरे जैसी जो इन सारे के सारे शोज को कंज्यूम करती है, तो इस शो को भी देखने के बाद मैं बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं हुआ हूँ। हालांकि शो की पेस नौ एपिसोड्स के हिसाब से देखा जाए तो बहुत ज्यादा लंबी है, जिसमें एक एपिसोड आराम से कट किया जा सकता था, लेकिन इन्हें वो कहते हैं ना कि माहौल बनाते हुए जेसन के कैरेक्टर उसकी फैमिली के प्रति जो प्यार है वो दिखाना था, जिसमें अभी शो ने बुक की एडेप्टेशन कितनी ऑनेस्टी के साथ की है, बुक मैंने नहीं पढ़ी तो मुझे वो चीज नहीं पता, लेकिन फिर भी कहूंगा कि मेकर्स की तरफ से इस शो को जितना ज्यादा कंफ्यूजिंग रखा गया है उसके कई सारे आंसर्स तो मुझे इसके सीजन टू में चाहिए, जिन्होंने ये मिस्ट्री पर्सन के हिसाब से डाली है। और बात रही इसके एक के बाद एक आ रही सिचुएशन की, यानी कि जेसन के साथ जेसन जेसन जैसी जो चीजें हो रही है वो आज के दौर में एमसीयू के यूनिवर्स में उस पागलपन पर नहीं गई है। और ये सीरीज उसी लेवल पर जाकर के हमें ये दिखाती है कि अगर इसमें पागलपन भर दी जाए, खास करके एक ही कैरेक्टर को लेकर के, तो वो कितना बड़ा केओस क्रिएट करेगी, जिसमें हर एक एक्टर अपना बेस्ट भी देता है, खास करके सीरीज के लीड जोएल एडगर्टन जो अपने इस रोल में जितने भी थे काफी ज्यादा इंप्रेस करते हैं। और फिर उसके अलावा बाकी दूसरे एक्टर्स भी अपने रोल से आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगी। बाकी प्रोडक्शन की क्या ही तारीफ करूँ, एप्पल वाले हैं तो यहाँ पर पैसों की कमी ना रखते हुए उन्होंने इस शो को जैसा चाहे वैसा बनाने की परमिशन दी है। बस सीजन टू की भी परमिशन दे दो तो ज्यादा बेटर रहेगा। यानी ये शो आपको फोटो, कलर करेक्शन, सिनेमाटोग्राफी, इन सारी ही चीजों में मैं कह सकता हूँ कि डिसअपॉइंट तो नहीं करता है। जिनसे हटकर अब मुझे लगता है सीधे आ जाना चाहिए इस शो की रेटिंग पर। तो एक्शन के लिए ये शो पांच में से डेढ़ स्टार ले ले ठीक रहेगा। और फिर बात की जाए कॉमेडी की तो बहुत नहीं बल्कि काफी ज्यादा लाइट टोन रख करके जो कॉमेडी दिखाई गई है उस पर तो हंसी नहीं आती, इसलिए जीरो स्टार को देकर के आगे बढ़े। तो ड्रामा के लिए ये कॉन्सेप्ट पांच में से चार स्टार डिजर्व करेगा, क्योंकि जिस सोच के साथ नॉवल में इसकी कहानी लिखी गई थी उस प्रेजेंटेशन पर क्रिएटर्स ने भी अपना काम जब मैंने कुछ लोगों से बात की तो अच्छा ही किया है। और हाँ, ये भी याद रखना कि इस कैटेगरी में मैंने शो के प्रोडक्शन को भी रख दिया है। जिसके बाद बात की जाए इस शो के सस्पेंस की, तो जैसे कि मैंने कहा शो की मिस्ट्री अगर आप ध्यान लगा करके नहीं देखोगे खास करके अंत में, तो वो और भी काफी ज्यादा बड़ी हो जाएगी, क्योंकि जो चीज जेसन और उसकी फैमिली के इर्द गिर्द हो रही है उसके बाद तो नो डाउट वो लोग उसे काफी ज्यादा आसानी से ढूंढ लेंगे। लेकिन ये याद रखना शो को देखते वक्त दरवाजे को जेसन की फैमिली में से किसने खोला था, क्योंकि वहीं से खेल निकल कर आएगा। और एक सेटिस्फाई सी एंडिंग भी जो मैंने आपको बिल्कुल भी स्पॉइल नहीं की है। बाकी सॉरी इन्वायरमेंट बदल गया होगा तो लाइट गई थी, लेकिन खैर मुद्दे पर रहे, यानी कि सस्पेंस की कैटेगरी पर तो ये रेटिंग कंफ्यूजन के ही चलते खत्म क्यों ना हो, लेकिन शो में जो कुछ भी चीजें हो रही थी उसके बाद की चीजें आप प्रिडिक्ट नहीं कर पाते, इसलिए सस्पेंस इस सीरीज को पांच में से साढ़े तीन स्टार की रेटिंग दिलाएगा। और फिर बात की जाए इसके हॉरर और थ्रिल की, तो सीरीज में हॉरर नहीं लेकिन थ्रिल का एलिमेंट कुछ मोमेंट के हिसाब से अच्छा है, जिन्हें ध्यान में रखकर मैं इस शो को इस कैटेगरी में साईफाई, ड्रामा, थ्रिलर ये सारी चीजों को ध्यान में रखकर ढाई स्टार की रेटिंग दूंगा। और फिर बात की जाए मास ऑडियंस की, तो अनफॉर्चुनेट मास ऑडियंस इस शो को बिल्कुल भी इंजॉय नहीं करेगी, जिनकी नजर में ये शो सीधे सीधे सी की कैटेगरी का बनता है। तो बात की जाए क्रिटिक्स की, तो क्रिटिक्स ने भी इस शो पर अपना अच्छा खासा प्यार निछावर किया है, जिनके हिसाब से ये सीरीज डेफिनेटली बी प्लस का स्कोर तो डिजर्व करती ही है। लेकिन हाँ, उनसे हटकर अगर मैं अपनी बात करूं तो भले से ही कितने ही कंटेंट मैंने कंज्यूम क्यों ना किए हो, लेकिन इस सीरीज ने अपना बैलेंस काफी अच्छा बनाते हुए मुझे उतना ज्यादा तो इंप्रेस नहीं किया, लेकिन फिर भी एक अच्छा स्टैंडर्ड सेट करते हुए ये सीरीज मेरी नजर में ए माइनस की कैटेगरी डिजर्व करेगी। बाकी लेट्स होप के इसके सीजन टू में ये शो और भी काफी ज्यादा कंफ्यूजिंग नहीं बल्कि एक अपनी सेटिस्फाई सी एंडिंग दे। जिन सब पर मैंने अपना ओपिनियन आपको दे दिया है, बाकी अब बनती है फिर क्या आपकी राय जो कि आप मुझे कमेंट में लिख करके बता सकते हैं क्या अब आपका मूड इस शो को देखने का बना भी है या नहीं। और अगर आपने सीरीज देखी है तो कमेंट सेक्शन। बाकी मैं हूं Aziz, movies talk channel like share subscribe भूलना मत। मिलूंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.
You're still here. It's over. Go home.